Welcome प्यारे साथियों, स्वागत है नई क्लास में। दोस्तों आज हम बात करेंगे RRB NTPC 2024 को लेकर। जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि जो correction date आएगी उसमें आप क्या क्या correction कर पाएंगे फॉर्म में, यानी कि create an account, photo signature, education zone या पोस्ट प्रेफरेंस या फिर रजिस्ट्रेशन में आप क्या क्या correction कर पाएंगे। तो इन तमाम टॉपिक्स पर हम चर्चा करने वाले हैं। देखिए साथियों, अगर आपने जो अपना फॉर्म फिल किया है तो आपको इस तरीके का एक आपको एक फॉर्म दिया होगा जो कि साइबर कैफ़े वाले ने। यहाँ पर आपका जो होगा full name, mother name, sorry father name और इसके बाद mother name, date of birth, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, जब आपका जो correction date आएगी तो ना ही आप इसमें अपना नाम चेंज कर सकते हैं और ना ही फादर नेम चेंज कर सकते हैं और ना ही मदर नेम और ना ही दोस्तों मेन बात ये कि डेट ऑफ बर्थ भी आप चेंज नहीं कर सकते। और दोस्तों इज़ आधार वेरीफाइड, और ना ही आप अपना आधार कार्ड नंबर यहाँ पर चेंज कर सकते हैं। इस और ख़ास तौर पर यह भी है कि एनटीपीसी में आप अपनी आरआरबी भी चेंज नहीं कर सकते हैं कि आपने जिस भी जोन से अपना फॉर्म फिल कर लिया है वो जोन भी आपको चेंज करने का मौका आरआरबी नहीं दे रहा है। देखिए अब आपके फॉर्म यहाँ पर लास्ट डेट हो जाएगी, उसके बाद आपको एक दो दिन के बाद correction date दी जाएगी, लेकिन उन डेटों में आपको जो है ये चीज़ें चेंज नहीं करने का मौका दिया जाएगा, क्योंकि आपको पता है रेलवे ने अब जो है एक ही बार रजिस्ट्रेशन कर दिया है कि आप कोई भी फॉर्म फिल करें, चाहे आपका एनटीपीसी हो, चाहे टेक्नीशियन हो, चाहे फिर आपका rpf SI हो, किसी भी फॉर्म में अगर आप रेलवे का फॉर्म भरते हैं तो आपको एक ही बार रजिस्ट्रेशन करता है और जो डाटा है आपके पास पहले से यहाँ पर सबमिट होता है। तो दोस्तों इन चीज़ों को आप यहाँ correction नहीं कर पाएंगे। आप यहाँ पर क्या correction कर सकते हैं, आप यहाँ पर अपना एड्रेस जो है सही कर सकते हैं। और दोस्तों मेन बात है कि आप अपना मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी भी चेंज नहीं कर सकते। जो आपने रजिस्ट्रेशन करते वक्त यहाँ सबमिट कर दी हैं वही आपके यहाँ पर रहेंगी। तो दोस्तों काफ़ी प्रॉब्लम होने वाली है कि आपने ये चीज़ें गलत कर दी हैं तो अब आपका फॉर्म 100% रिजेक्ट हो जाएगा, क्योंकि आपका एडमिट कार्ड ही, ही नहीं आएगा। देखिए एफिडेविट की हम बात कर रहे थे कि एफिडेविट लगा लेना, लेकिन एफिडेविट कुछ शर्तों में लग सकता है कि आपका एडमिट कार्ड आ जाता है, आप एग्ज़ाम दे देते हैं तब, लेकिन जब एडमिट कार्ड आएगा तब, एडमिट कार्ड नहीं आता है तो आप क्या कर लेंगे, कुछ भी नहीं कर पाएंगे, क्योंकि आपको पता है तो रजिस्ट्रेशन हो जाता है। तो इस तरीके की आपकी साइट ओपन होती है कि रजिस्ट्रेशन संख्या और डेट ऑफ बर्थ, और ये कैप्चा कोड फिल करने के बाद आपको लॉगिन कर लेना होता है और आपको डायरेक्टली यहाँ पर आप जो अपनी जो आपने रजिस्ट्रेशन किया था वो आपकी पहले से ऑटोमेटिकली डिटेल सबमिट हो जाती है और उसमें कोई correction के लिए मौका नहीं मिलता है। तो देखते हैं दोस्तों कोई नया अपडेट आता है निकल कर या नहीं, लेकिन अभी तक तो यही अपडेट है कि आप ये correction नहीं कर पाएंगे, ना ही अपना नाम चेंज कर पाएंगे, ना ही माता पिता का नाम चेंज कर पाएंगे और ना ही डेट ऑफ बर्थ चेंज कर पाएंगे। वही आपकी रहेगी जो आपने टेंथ के अकॉर्डिंग फिल की थी, आपने गलत फिल की। अब जो है डॉक्यूमेंट्स के चेक करने के बाद हो सकता है कि आपका एडमिट कार्ड नहीं आए या फॉर्म आपका रिजेक्ट हो जाए। तो देखिए इससे पहले आपका स्टेटस जारी होगा कि आपका फॉर्म रिजेक्ट हुआ है या फिर एक्सेप्टेड हुआ है, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास साथ, तब तक के लिए thank you for watch, thank you for support.